हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ncert tutorial में। और यहाँ पर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10 geography के चैप्टर नंबर 6 को, जिसमें कि हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं manufacturing industries को। तो देखिए, ये जो चैप्टर है manufacturing industries, टाइटल आपने देखा, आपको ऐसे ही पता चल गया हो कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं manufacturing industries के बारे में, कि यहाँ पर हम देखेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है, different type of manufacturing industries को देखेंगे, जो अलग-अलग manufacturing industries हैं उनके बारे में जानेंगे, उनकी क्या खास बातें हैं, क्या कमियां हैं, क्या उनमें सुधार हो सकता है, ये चीज़ें देखेंगे। कौन-कौन से industries हैं इंपॉर्टेंट, उन सभी को हम देखेंगे। इसके बाद इससे रिलेटेड और भी चीज़ें देखेंगे, जैसे environment पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, या फिर इनको सुधारा कैसे जा सकता है, सरकार क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है, क्या कमी है, सभी चीज़ें हम यहाँ पर इस चैप्टर में manufacturing industry से जुड़ी हुई जानने वाले हैं। अब यहाँ पर शुरुआत करते हैं इस चैप्टर को और सबसे पहले देखते हैं कि जो मैन्युफैक्चरिंग है ये आखिर होता क्या है, मैन्युफैक्चरिंग किस चीज को हम कहते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग अगर हम समझ गए तब हम समझ पाएंगे कि manufacturing industries में हम किन-किन industries या फिर फैक्ट्रीज की बात करने वाले हैं। अब देखिए, मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल चीज है, ऐसा कोई बहुत हेवी कंसेप्ट नहीं है, बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। इसमें होता क्या है, इसमें होता है कि हम किसी भी गुड का प्रोडक्शन करते हैं, कोई भी सामान का प्रोडक्शन हम करते हैं लार्ज क्वांटिटीज में, यानी बड़े स्तर पर, 1 2 4 पीस नहीं बल्कि 1000 2000 10000 पीस की संख्या में हम क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं। कैसे प्रोडक्शन कर रहे हैं, रॉ मटेरियल लेते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं और प्रोसेस करके ज्यादा वैल्यूएबल प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ये हमारा एक तरीके से बेसिक कंसेप्ट है मैन्युफैक्चरिंग का। डेफिनेशन एक बार मैं पढ़ देता हूं आपके लिए। Production of goods in large quantities after processing from raw material to more valuable products is called manufacturing. यानी कि हमारे पास क्या आया, हमारे पास रॉ मटेरियल आया, हमने रॉ मटेरियल को लिया, हमने क्या किया, रॉ मटेरियल को लिया, रॉ मटेरियल को लिया, उसको प्रोसेस किया और फिर क्या बना दिया, गुड्स बना दिया, जो कि वैल्यूएबल है, ज्यादा वैल्यू वाला है। अब यहां पर इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल है, देखिए रॉ मटेरियल में आपका शुगर केन आता है, यानी जो गन्ने आते हैं, तो गन्ना हम लेते हैं, उसको फैक्ट्री में ले जाते हैं, वहां पर प्रोसेस करते हैं और प्रोसेस करके हम क्या बनाते हैं, चीनी बनाते हैं, शुगर बनाते हैं। या फिर हमारा जो आयरन बनता है, आयरन जो बनता है वो क्या है, एक फाइनल गुड है आयरन। वो किस चीज से बनता है, वो आयरन ओर से बनता है। हमने क्या किया, माइनिंग के जरिए हमें क्या मिला, आयरन ओर मिला। आयरन ओर हमने लिया, उसको फैक्ट्री में ले गए, वहां पर हमने क्या किया, प्रोसेस किया और प्रोसेस करके हमने क्या बनाया, एक फाइनल प्रोडक्ट बनाया आयरन, जिसको कि हम मार्केट में बेचते हैं, मार्केट में ले जाकर सेल करते हैं। अब यहां पर एक और चीज आप समझिए कि जो यहां पर हमारे पास पहले प्रोडक्ट था उसके कंपैरिजन में जो हमने फाइनल प्रोडक्ट बनाया है वो ज्यादा कीमत वाला है। यानी कि पर केजी के हिसाब से अगर हमारा शुगर केन यहां पर बिक रहा था दस रुपए किलो, तो हमने जो नया प्रोडक्ट बनाया है, शुगर बनाया है, वो उस हिसाब से ज्यादा प्रॉफिटेबल होगा। अब हम उसको पंद्रह रुपए या फिर बीस रुपए या फिर तीस रुपए हम उसको बेच सकते हैं। तो ये एक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग का कंसेप्ट होता है। हम क्या करते हैं, रॉ मटेरियल लेते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं और फाइनल गुड बनाते हैं बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में, जिसका कि ज्यादा वैल्यू हो। यानी कि ऐसा नहीं कि दस रुपए का सामान लिया हमने दो रुपए की चीज बना दी, ऐसा नहीं होता है। दस रुपए का सामान लेते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं तो वो ज्यादा प्रॉफिटेबल होगा, ज्यादा कीमत का बनेगा। ये होता है कंसेप्ट हमारा मैन्युफैक्चरिंग का। अब मैन्युफैक्चरिंग में दो चीजें आप ध्यान रखिए कि आपका प्रोसेसिंग होता है और इसके साथ साथ ये लार्ज स्केल में किया जाता है। अब देखिए जो प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग से कहने का क्या मतलब है? प्रोसेसिंग से कहने का मतलब यह है कि हम उसमें फिजिकली काम कर रहे हैं, हम उसमें जाकर खुद से मेहनत कर रहे हैं। जैसे कि जो हमारा फैक्ट्री होता है, फैक्ट्री में मशीन भी काम करते हैं, आदमी लोग भी काम करते हैं, ह्यूमन लेबर भी काम होता है, उसके साथ साथ केमिकल्स का भी यूज होता है। तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप ऑफ वर्क करके हम प्रोसेसिंग कर सकते हैं। हम हाथ से भी कोई काम कर रहे हैं तो वो भी हमारा प्रोसेसिंग में आएगा, कोई केमिकल यूज कर रहे हैं तो भी प्रोसेसिंग में आएगा, या फिर हम कोई मशीन इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो भी हमारा प्रोसेसिंग ही कहलाएगा। तो ये हो गया हमारा मैन्युफैक्चरिंग की मैन्युफैक्चरिंग आखिर होता क्या है। अब देखिए जो मैन्युफैक्चरिंग है हमारा, ये हमारा आता है सेकेंडरी सेक्टर में। आपने ये चीज तो पढ़ी होगी, primary sector, secondary sector, tertiary sector हमारे इकोनॉमी के हिस्से होते हैं। अब प्राइमरी सेक्टर में क्या आ जाते हैं? प्राइमरी सेक्टर में आपके प्राइमरी चीजें आ जाती हैं। कौन कौन सी होती हैं प्राइमरी चीजें? जैसे कि आपका खेती हो गया, एग्रीकल्चर, ये प्राइमरी में आ जाता है। माइनिंग हो गया, यानी कि जिसके जरिए हम अर्थ से जो मिनरल्स होते हैं उनको निकालते हैं, वो हमारा माइनिंग में आ जाता है, जो कि प्राइमरी सेक्टर में आ जाता है। लेकिन हम यहां पर जो manufacturing industries की बात कर रहे हैं, ये आते हैं सेकेंडरी सेक्टर में, यानी कि हम प्राइमरी सेक्टर में निकले गए प्रोडक्ट को प्रोसेस करते हैं और ज्यादा वैल्यूएबल चीजें बनाते हैं लार्ज स्केल पर। ये हो गया हमारा सेकेंडरी सेक्टर, यानी कि हमारे इकोनॉमी के सेकेंडरी सेक्टर में आता है manufacturing industries. तो इस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग कहा गया इकोनॉमी के सेकेंडरी सेक्टर में। अब टर्सरी सेक्टर आपका सर्विस सेक्टर होता है, आपको ये पता होगा, नहीं पता तो बता देता हूं। इसके बाद देखिए हम देखते हैं अब जो मैन्युफैक्चरिंग है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, या फिर हमारे देश के लिए, सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, इस चीज को हम देख लेते हैं। अब देखिए मैन्युफैक्चरिंग जो है वो किसी भी देश के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, सिर्फ और सिर्फ हमारे देश के लिए नहीं, दुनिया के आज के समय में जो मैन्युफैक्चरिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दुनिया के सभी देशों के लिए।
लेकिन अगर आप आज के हजार साल पहले की बात करते, दो हजार साल पहले की बात करते, उस समय मैन्युफैक्चरिंग पर कोई ध्यान नहीं देता था, क्योंकि उस समय ज्यादातर लोगों का ध्यान होता था खेती के ऊपर, इन चीजों के ऊपर, यानी जो प्राइमरी सेक्टर था उसके ऊपर ध्यान होता था। लेकिन अब आज के समय में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो बहुत ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे इकोनॉमी का उसको बैकबोन भी कहा जाता है। और उसको कहा जाता है कि अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर मजबूत है तो आपका देश सही डेवलप कर रहा है, आपके देश में विकास हो रहा है। उसके कई सारे रीजंस हैं, उनको हम धीरे-धीरे देख लेते हैं। अब देखिए, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? पहला तो इंपॉर्टेंट ये है कि मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो ऐसी चीजें हमें बना कर देता है जो कि हमारे लिए बहुत ही यूजफुल है या फिर बहुत ही काम का है, और वो बहुत सेक्टर में दूसरे जो सेक्टर्स हैं उनको भी मदद करता है। जैसे हमारा एग्रीकल्चर हो गया, एग्रीकल्चर में हमको प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए क्या चाहिए? हमको ट्रैक्टर चाहिए, हार्वेस्टर चाहिए, और भी बहुत तरीके की मशीनें चाहिए, बहुत तरीके के टूल्स चाहिए, या फिर हमको फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, ये सभी चीजें चाहिए। तो वो कहां से आएगा? वो ऐसा थोड़ी है कि किसान अपने खेत में या फिर अपने घर में उनको बनाएगा, नहीं बना सकता है। वो आते हैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के मदद से, वहां से वो आते हैं। तो इस वजह से जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं वो एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करने में, ज्यादा प्रोडक्टिविटी लाने में भी मदद करते हैं। और इसके साथ साथ ये जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज है ये बहुत बड़े स्तर पर लोगों को जॉब्स भी प्रोवाइड करते हैं। यानी कि अगर एक फैक्ट्री कहीं पर लगता है, बड़ा फैक्ट्री, तो वहां पर हो सकता है दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, एक लाख, इस तरीके से इतनी संख्या में लोगों को जॉब मिलता है। तो जनरली क्या है कि लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं। हमारे देश में आपको पता होगा कि हमारे देश में करीब 50% आबादी एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है। तो एग्रीकल्चर के ऊपर बहुत जोर है कि वहां से ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाए जाएं ताकि लोग अमीर रहें, सुखी रहें, उनके पास ज्यादा पैसे आए। लेकिन अगर वहीं पर दूसरा एक सेक्टर है मैन्युफैक्चरिंग, जहां पर कि लोगों को ज्यादा पैसे मिल रहा है बहुत बड़े स्तर पर, तो एग्रीकल्चर पर दबाव कम होगा, एग्रीकल्चर पर लोगों का जोर कम होगा, या फिर सरकार को उतनी टेंशन नहीं रहेगी। अब देखिए यहां पर मैन्युफैक्चरिंग जो है वो हमें अनएम्प्लॉयमेंट घटाने में भी काफी ज्यादा हेल्प करता है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी करने के लिए लोगों की जरूरत होती है, लोगों को जॉब देना होता है, बहुत बड़े स्तर पर लोग जॉब देना होता है। तो हमारे देश में अगर अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन है या फिर वैसी स्थिति आने से हमको रोक देता है या फिर बचा लेता है। इसके साथ साथ पॉवर्टी से भी ये हमें बचाता है। कैसे पॉवर्टी से बचाता है? पॉवर्टी से अगर मान लीजिए आपके पास जॉब नहीं है, आपके पास काम नहीं है, आपके पास जमीन नहीं है खेती करने के लिए, तो आप क्या कीजिएगा, आप क्या कर सकते हैं, आपके पास पैसे कहां से आएंगे? तो अगर वैसे सिचुएशन में हमारे पास बहुत ही बड़े स्तर पर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं तो हम आसानी से लोगों को जॉब्स प्रोवाइड कर सकते हैं, काम प्रोवाइड कर सकते हैं और भी चीजें कर सकते हैं। अब देखिए जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं या फिर जो मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोडक्ट बनते हैं, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स बनते हैं, ऐसा थोड़ी है कि हम उसको अपने घर में या फिर अपने लोगों के लिए सिर्फ इस्तेमाल करते हैं, उसको हम विदेश में भी ले जाते हैं, विदेश में बेचते हैं। तो वहां पर जब हम इन चीजों को बेचते हैं विदेश में, तो हमें फॉरेन एक्सचेंज भी मिलता है। फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है? जो विदेश की करेंसी होती है वो हमें मिलता है। तो इस तरीके से जो ये हमारा है मैन्युफैक्चरिंग, ये हमें फॉरेन एक्सचेंज कमाने में भी मदद करता है। अब देखिए, मैन्युफैक्चरिंग होगा तो हमारे देश में प्रोस्पेरिटी भी बढ़ेगी। ऐसा नहीं कि सिर्फ हमारे देश में, दुनिया के किसी भी देश में प्रोस्पेरिटी बढ़ती है मैन्युफैक्चरिंग बढ़ने की वजह से। तो ये हमारे इकोनॉमी को भी काफी ज्यादा बूस्ट देता है। इसके बाद ये एक तरीके से ऐसा इंडस्ट्री है जो रॉ मटेरियल को कन्वर्ट कर देता है different type of high value goods में। यानी कि आपके पास क्या है, आपके पास अभी सिर्फ है शुगर केन। अब शुगर केन सब कोई थोड़े ही खाता है, शुगर केन सब कोई थोड़ी खा सकता है या फिर उतना आसान नहीं है यूज करना। अब शुगर केन को प्रोसेस करके शुगर बना दिया गया तो आप आसानी से अपने घर में स्टोर कर सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं और आसानी से आप उसको कैरी कर सकते हैं। बहुत तरीके के फायदे हैं। तो ऐसी चीजें बनाने में ये manufacturing industries हेल्प करते हैं जो कि हमारे लिए फायदेमंद हो। जैसे कि हमारा आयरन ओर हो गया, आयरन ओर का क्या करेंगे हम, कुछ भी नहीं कर सकते हैं आयरन ओर से। लेकिन अगर आयरन बना दिया गया और फिर उसको आगे प्रोसेस करके स्टील बना दिया गया तो उसका हम बहुत ज्यादा यूज कर सकते हैं, वेरियस काइंड्स ऑफ यूज कर सकते हैं। अब सिर्फ आयरन की नहीं बात है, आप जो अपने घर में बल्ब यूज कर रहे हैं या फिर आपके पास कार है, कंप्यूटर है, ये सभी क्या हो रहे हैं, ये सभी manufacturing industries में बन रही हैं, फैक्ट्रीज में बन रही हैं। तब आपके पास ऐसी चीजें हैं जिनको कि आप यूज कर सकते हैं और अपने लाइफ को आसान बना सकते हैं। अब देखिए यहां पर हमारा टॉपिक है एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री। यहां पर हमें सिंपली जो इंडस्ट्री है और एग्रीकल्चर है इनके बीच के रिलेशन को समझना है, यानी जो खेती होती है और जो हमारा फैक्ट्री होता है इनके बीच में क्या रिलेशन है। अब देखिए जो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री है ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, यानी कि इंटरडिपेंडेंट होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि जो एग्रीकल्चर है वो अपना मर्जी से चलेगा या फिर मैन्युफैक्चरिंग है वो अपनी मर्जी से चलेगा या फिर सिर्फ अपने ऊपर काम करेगा, ऐसा नहीं है। एग्रीकल्चर को इंडस्ट्री की भी जरूरत है और इंडस्ट्री को एग्रीकल्चर की भी जरूरत है, यानी दोनों को एक दूसरे की जरूरत है। कैसे जरूरत है? अब देखिए जो एग्रीकल्चर है उसको अपना प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए, अपना प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए बहुत सारे टूल्स चाहिए, बहुत सारी चीजें चाहिए, जैसे कि पेस्टिसाइड चाहिए, इंसेक्टिसाइड चाहिए, फर्टिलाइजर्स चाहिए, ट्रैक्टर चाहिए, टूल्स चाहिए, बहुत चीजें चाहिए। तो वो कहां से आएगा? वो आएगा इंडस्ट्री से। अब इसके बाद एग्रीकल्चर को जाकर प्रोडक्ट अपना बेचना भी है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसको कि डायरेक्टली हम, आप और जो जनरल आदमी होता है वो यूज नहीं करता है, बल्कि उसको इंडस्ट्रीज खरीद लेती हैं अपने रॉ मटेरियल के रूप में। जैसे कि कॉटन हो गया, कॉटन को इंडस्ट्रीज खरीदेंगी, उसको प्रोसेस करके फिर जाकर आगे चलकर फैब्रिक बनता है, कपड़ा बनता है। तो वो क्या हो गया, एक तरीके से एग्रीकल्चर जाकर प्रोडक्ट कहां बेचेगा, इंडस्ट्री को बेचेगा। तो इस तरीके से एग्रीकल्चर किसके ऊपर डिपेंडेंट हो गया, इंडस्ट्री के ऊपर। अब देखते हैं कि इंडस्ट्री कैसे डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर के ऊपर। अब देखिए इंडस्ट्री जो है वो अपना जो प्रोडक्ट बनाएगी, टूल्स बनाएगी, एग्रीकल्चर को ध्यान में रख के ट्रैक्टर बनेगा या फिर जो फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, ये सभी जो फैक्ट्रीज हैं ये क्यों चल रहे हैं, ये इसी वजह से चल रहे हैं क्योंकि एग्रीकल्चर में उनका यूज है। कल से एग्रीकल्चर उनको यूज करना बंद कर दे तो उनका प्रोडक्शन ही नहीं होगा। इसके साथ ही जो इंडस्ट्रीज है, बहुत सारे इंडस्ट्रीज जैसे कि आपके जितने भी बिस्किट के या फिर फूड प्रोडक्ट वाले फैक्ट्री हैं या फिर जो आपके कॉटन के कपड़े या फिर जितने भी इस तरीके के फैक्ट्रीज हैं वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है, वो एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर एग्रीकल्चर से इनको अपना रॉ मटेरियल नहीं मिलेगा तो क्या ये प्रोडक्शन कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं, दोनों को एक दूसरे की जरूरत है और दोनों एक दूसरे के बिना नहीं चल सकते हैं। अब देखते हैं कि जो हमारा ये इंडस्ट्री है, यानी जो manufacturing industry है, उसका नेशनल इकोनॉमी में क्या योगदान है या फिर क्या योगदान रहा है। अब देखिए पिछले दो डिकेड की बात करें तो उस समय में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो रहा है सत्रह परसेंट, सत्रह परसेंट पूरे जीडीपी का, जिसमें कि देखिए पूरा जो इंडस्ट्री था, इंडस्ट्री का टोटल था 27%, उसमें से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का 17%। अब 27 के में से नहीं, 100 में से 17, यानी कि 100% हो गया हमारा इकोनॉमी। 27 कौन आया, हमारा इंडस्ट्री आ गया। अब 27 में से हमारा 17 आ गया मैन्युफैक्चरिंग, और बाकी का 10% बाकी माइनिंग वगैरह ये सभी चीजें आ जाती हैं। अब देखिए 17% जो है ये पिछले 20 सालों से, दो डिकेड से या फिर उससे ज्यादा से हम देख रहे हैं। लेकिन ये जो चीज है ये ऐसा नहीं कि हमारे लिए अच्छा है, ये हमारे लिए एक तरीके से देखने वाली चीज है, क्योंकि दूसरे जो देश हैं ईस्ट एशियन, ईस्ट एशिया की जो इकोनॉमीज हैं वहां पर ये चीज काफी ज्यादा है, वहां पर करीब 25% से 30% है, यानी पूरे इकोनॉमी का जो कंट्रीब्यूशन है उसमें से जो ये manufacturing industries है उनका कंट्रीब्यूशन कितना है, 25 से 30% है। तो ये चीज हमें समझना चाहिए। अब इसके बाद ये चीज कहा जा रहा है कि अगले डिकेड में हमें कितना टारगेट चाहिए, हमें अच्छी तरीके से मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ लाने के लिए हमें चाहिए 12%, लेकिन हमारा पिछले डिकेड में कितना रहा है, 7%। तो ये चीज बताता है कि हमें मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है, बहुत ज्यादा सरकार को पॉलिसी में चेंजेस, डिसीजंस और भी बहुत सारी चीजें करने की जरूरत है ताकि जो मैन्युफैक्चरिंग को बेहतर बनाया जा सके। अब इसके बाद देखिए जो national manufacturing competitive, competitiveness council जो है अब इसके बाद देखिए जो सरकार है उसने एनएमसीसी यानी कि नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कंपिटिटिवनेस काउंसिल को सेटअप किया है ताकि जो पॉलिसी है उसमें सही तरीके से चेंजेस किए जा सके और जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको बेहतर बनाया जा सके। अब इसके बाद देखिए आगे हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आता है, वो है इंडस्ट्रियल लोकेशन। ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आप समझने के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहां पर इस टॉपिक में हमें सिंपली ये समझना है कि जो इंडस्ट्री है यानी जो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज होते हैं, इंडस्ट्री होती है, वो किस लोकेशन पर बनता है या फिर कहां पर कौन सा फैक्ट्री बैठाया जाएगा, नहीं बैठाया जाएगा, यहां बैठाना सही है नहीं है, ये कोई भी फैक्ट्री किस बात पर डिपेंड करता है कि कहां पर कौन सा फैक्ट्री खुलेगा। तो इस चीज को हम देखते हैं। अब देखिए यहां पर सबसे मेन पॉइंट या फिर सबसे मेन फैक्टर होता है किसी भी फैक्ट्री को सेटअप करने का, वो होता है लो कॉस्ट, यानी कि जो भी उसको प्रोडक्ट चाहिए या फिर जो भी उसको काम करना है, सभी स्टेप्स में, सभी चीजों में उसको कम से कम खर्चा होना चाहिए। ये एक मेन रीजन है, मेन पॉइंट है। अब उसके साथ और भी चीजें जुड़ी हुई हैं जिसको कि नीचे हम देखने वाले हैं। अब देखिए यहां पर एक आपके एनसीईआरटी बुक में ये चार्ट दिया गया है जिसमें कि कहा गया है कि देखिए आपको क्या-क्या चीजें चाहिए। लो कॉस्ट की हमने बात की, यानी कम से कम खर्चा होना चाहिए। किस चीज में? हमें जब जो साइट है जहां पर हम फैक्ट्री लगाना चाहते हैं वहां पर हमारा रॉ मटेरियल लाने में, फैक्ट्री के गेट तक लाने में कितना हमारा खर्च हो रहा है। उसके बाद हम जहां पर फैक्ट्री बैठा रहे हैं वहां पर चीजों को प्रोड्यूस करने में हमें कितना खर्च हो रहा है। अब यहां पर प्रोडक्शन में क्या खर्चे हो सकते हैं? हो सकता है कि बिजली का बिल वहां पर बहुत महंगा हो जहां पर हम फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, या फिर वहां पर हमने जो लैंड एक्वायर किया है उस लैंड का जो भाड़ा है, भाड़ा पर हमने अगर लिया है तो उसका भाड़ा बहुत ज्यादा है, या फिर जहां पर हम सेटअप कर रहे हैं वहां पर एक तरीके से जो लेबर मिल रहे हैं वो बहुत ही महंगे मिल रहे हैं। तो इस तरीके से प्रोडक्शन का खर्चा हमारा कम होना चाहिए। अब देखिए यहां पर जहां पर हम फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं वहां पर प्रोडक्शन में सस्ता है, लेकिन वहां से जब हम दूसरे इलाके में बेचने के लिए ले जाते हैं जहां पर हमारा मार्केट है, तो वहां पर हमारा बहुत ज्यादा पैसे खर्च हो जा रहे हैं ट्रांसपोर्ट में। यानी कि हमने क्या किया, हमने एक डेजर्ट इलाके में क्या कर दिया, फैक्ट्री अपना सेटअप कर दिया, लेकिन वहां से हमको जो मार्केट है वहां पर ले जाने में, मार्केट तक ले जाने में 100 करोड़ रुपया खर्चा हो रहा है पूरे साल का। तो क्या वो सही है? उस तरीके से फैक्ट्री हम चला सकते हैं? हमको प्रोडक्शन में कम खर्चा हो रहा है लेकिन मार्केट तक ले जाने में बहुत ज्यादा खर्चा हो रहा है, क्या ये सही है? नहीं सही है। तो ये भी चीज नहीं हो सकता है। इसके साथ ही जो फैक्ट्री है वो एक सही इलाके में भी होना चाहिए। Decision to locate at site, locate factory at site, जो साइट है वहां पर फैक्ट्री सही तरीके से मिलनी भी चाहिए। अब इसके बाद देखिए और भी चीजें हैं जो कि डिसाइड करती हैं या फिर जिनके ऊपर डिपेंड करता है कि फैक्ट्री कहां सेटअप होगा। तो सबसे पहला रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल कहीं पर मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है। अब देखिए यहां पर भी हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि कॉस्ट वाला जो फैक्टर है इन सभी के साथ जुड़ा हुआ है। अब देखिए जो रॉ मटेरियल है वहां जहां पर मिलेगा जनरली फैक्ट्री वहीं पर सेटअप होती है। कॉस्ट की भी बात होती है प्लस टाइम की भी बात होती है। जैसे आप छोटा नागपुर रीजन में आइएगा तो छोटा नागपुर रीजन जो है वहां पर क्या है, वहां पर आपके आयरन के प्लांट्स, स्टील के प्लांट्स काफी ज्यादा हैं। क्यों? क्योंकि इस रीजन में आपका आयरन ओर्स मिल जाते हैं। तो आयरन ओर्स मिल जाते हैं तो क्या है, हमको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम लगेगा क्योंकि बगल में आयरन ओर का माइंस है, प्लस में यहां पर हमको जल्दी आयरन ओर मिल जाएगा। तो इस वजह से हम इस रीजन में क्या करेंगे, एक स्टील का प्लांट, एक आयरन का प्लांट सेटअप करेंगे। अब इसके साथ ही लेबर, अब ऐसे इलाके में जनरली फैक्ट्री सेटअप होता है जहां पर कि लेबर हमें मिल जाए, स्किल्ड लेबर, और प्लस में हमें कम कॉस्ट पर लेबर मिले। इसके बाद कैपिटल की भी बात होती है, यानी कि हमको फैक्ट्री सेटअप करने के लिए पैसे भी तो चाहिए। अगर मेरे पास पैसे हैं तो मैं जहां चाहूं वहां कर सकता हूं, लेकिन जनरली क्या होता है कि दूसरे लोग, इन्वेस्टर लोग या फिर बैंक वाले सभी फाइनेंस करते हैं। तो उस कंडीशन में कैपिटल लगाने वाला हमारा तैयार हो या फिर हमारे पास कैपिटल हो, जिस स्केल का, जिस साइज का, जितना कैपिटल होगा उस हिसाब से हम फैक्ट्री सेटअप करते हैं। जहां पर हमें सेफ अपना कैपिटल फील हो वहां पर सेटअप करेंगे। बहुत तरीके से सोचकर पैसे में भी इन्वेस्टमेंट किया जाता है। इसके बाद हमें पावर भी चाहिए। देखिए फैक्ट्री ऐसा थोड़ी कि फैक्ट्री हम हाथ से चलाएंगे, फैक्ट्री जब चलता है तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए और भी तरीके के बहुत सारे इक्विपमेंट चलते हैं, तो वहां पर हमें पावर चाहिए 24/7, यानी कंटिन्यूअस पावर मिलना चाहिए। लेकिन आप एक जगह फैक्ट्री लगाने गए, वहां पर 24 घंटे में से 20 घंटे बिजली ही नहीं रहती है, तो आप क्या वहां पर बिजली चला ला सकते हैं, चला सकते हैं फैक्ट्री? नहीं चला सकते हैं। तो यह भी बहुत ज्यादा मायने रखता है। इसके बाद देखिए मार्केट, हम जहां पर फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं वहां से मार्केट कितना दूर है, मार्केट नजदीक है या फिर आसपास है, बाहर है, कितना दूर है, ये सभी चीजें। अब इसके बाद देखिए गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या है। हम यहां पर जहां पर फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं वहां पर हमारा जो लोकल गवर्नमेंट है वो हमको कितना सपोर्ट दे रहा है। वो चाहता है कि वहां फैक्ट्री लगे, वो नहीं चाहता है कि वहां पर फैक्ट्री लगे, वो कह रहा है कि हम आपको टैक्स में छूट दे देंगे, या फिर कह दे रहा है कि नहीं नहीं हम आपको कुछ नहीं करेंगे, आपको लगाना है तो लगाइए, नहीं तो जाइए भाड़ में, कोई मतलब नहीं है। तो इस तरीके से सरकार की क्या पॉलिसी है ये भी डिसाइड करती है कि कहां पर फैक्ट्री लगेगा। जैसे इंडिया में आप देखिएगा तो इंडिया में कुछ राज्य हैं जहां पर कोई भी फैक्ट्री नहीं लगती है, या फिर कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर सभी फैक्ट्री वाले या फिर जब भी सभी कंपनी वाले जाना चाहते हैं फैक्ट्री लगाने के लिए। क्या रीजन है उसका? उसका रीजन है कि कुछ राज्य बहुत अच्छा उनको क्या करते हैं, पॉलिसीज बना कर देते हैं, और कुछ राज्य सरकार क्या करती है, पॉलिसीज अच्छी नहीं बनाती हैं, तो इस वजह से वो वहां पर जाकर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं। तो इस तरीके से ये सभी फैक्टर्स हैं जो कि डिसाइड करते हैं कि इंडस्ट्री का लोकेशन कहां होगा। अब देखिए यहां पर एक टॉपिक है जो कि है इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन।
अब यहां पर हमें यह समझना चाहिए कि अभी तुरंत हमने ऊपर बात की क्या क्या फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं, उसमें एक और चीज है फैक्टर जो कि बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करता है और वो है अर्बनाइजेशन, यानी कि सिटीज। अब कई बार आप देखते होंगे कि जो फैक्ट्रीज बनते हैं या फिर फैक्ट्रीज लगते हैं वो सिटीज या फिर आपके जो टाउन्स होते हैं उनके आसपास या फिर शहरों में ही स्थापित स्थापित करने की कोशिश की जाती है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि जो फैक्ट्रीज हैं उनमें बहुत सारे काम होते हैं, उनको बैंक का भी हेल्प चाहिए, उनको सरकार के पॉलिसी, सरकार के जो आदमी हैं उनसे भी मिलना रहता है, और भी बहुत तरीके के काम करने होते हैं जो कि शहरों में पॉसिबल होते हैं। शहरों में अगर कुछ मान लीजिए फैक्ट्री का कोई इक्विपमेंट खराब हो गया, कोई गाड़ी खराब हो गई, कुछ भी खराब हो गया, तो वो शहरों में आसानी से ठीक हो सकता है, बन सकता है। तो इस वजह से फैक्ट्री वाले जो हैं वो चाहते हैं कि वो या तो सिटीज में ही फैक्ट्री बनाए या सिटीज के नजदीक फैक्ट्री बनाए, जहां पर सभी तरीके की जो फैसिलिटीज हैं वो उनको मिल जाती हैं, ऐसा वो हमेशा चाहते हैं। लेकिन इसका कई बार देखिए उल्टा भी होता है। कई बार मान लीजिए कि सुनसान इलाके में कोई फैक्ट्री खुल गया, कोई प्लांट बैठ गया और वहां पर फैक्ट्री वो चलने लगा, तो धीरे-धीरे क्या होगा कि उस फैक्ट्री के आसपास अर्बनाइजेशन होने लगेगा, यानी कि उस फैक्ट्री के अगल-बगल शहरीकरण होने लगेगा, लोग घर बनाने लगेंगे, लोग रहने लगेंगे, दुकानें खुल जाएंगी, शॉप्स खुल जाएंगे और धीरे-धीरे बड़ा वो शहर बन जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल आप झारखंड का जमशेदपुर ले सकते हैं। अब जमशेदपुर में ऐसा थोड़ी कि वहां पर पहले से बहुत बड़ा कोई शहर हुआ करता था, नहीं, वहां पर फैक्ट्री लगी, वहां पर प्लांट चलने लगा और धीरे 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 करके आज आ, आज वहां पर बहुत बड़ा क्या है, एक शहर बना हुआ है, जमशेदपुर शहर। तो वो एक तरीके से एग्जाम्पल है कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो उसके बाद शहरीकरण भी होता है, शहर वहां पर आ जाते हैं। अब देखिए इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन है वो एक साथ चलते हैं, दोनों को एक दूसरे की जरूरत होती है। जैसा कि अभी तुरंत मैंने बताया कि क्या होगा कि इंडस्ट्री जो होगी उसको शहर की जरूरत है, शहर के बहुत सारे फैसिलिटीज की जरूरत है। लेकिन कई बार जो शहर है उसमें रहने वाले लोगों को काम भी चाहिए, जॉब भी चाहिए, नौकरी चाहिए, बहुत तरीके की फैसिलिटीज चाहिए, और जो फैक्ट्री से आउटपुट आ रहा है वो कहाँ बिकेगा? वो तो मार्केट ही में ना बिकेगा। मार्केट कहाँ होता है? जनरली शहर में होता है। तो इस वजह से दोनों को एक दूसरे की जरूरत है, दोनों एक दूसरे के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। अब देखिए जो सिटीज है वो क्या करते हैं, जो इंडस्ट्री है उसके लिए मार्केट प्रोवाइड करते हैं और उसके अलावा दूसरे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, banking, insurance, transport, labour, consultant, financial advice, ये सभी जो कि मैंने अभी तुरंत आपको बताया, इन सभी। तो इस तरीके से जो हमारा शहर है वो हमारे लिए काम करता है। अब कई बार देखिए, कई बार क्या होता है कि एक रीजन ऐसा बन जाता है जहां पर बहुत सारे इंडस्ट्रीज एक साथ आकर बैठ जाते हैं जो कि एक दूसरे की हेल्प करते हैं या फिर जो अर्बन सेंटर है उसका फायदा उठाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं चेन्नई। चेन्नई जो है चेन्नई के आसपास आप जाइएगा तो वहां पर बहुत सारे फैक्ट्रीज आपको देखने को मिलेंगे। हुंडई का प्लांट वही है, रॉयल इनफील्ड का प्लांट वही है, और भी बहुत सारे कंपनीज हैं जो कि चेन्नई के आसपास के रीजन में ही अपना उन्होंने प्लांट सेटअप करके रखा हुआ है। तो वहां पर वो क्या चाहते हैं, वहां पर उनको एक तरीके से जो चेन्नई शहर है उसका भी फायदा मिलता है, और वो पूरा रीजन ऐसा है, इंडस्ट्रियल रीजन बन चुका है जहां पर इंडस्ट्री ही बैठी हुई है और सभी लोग वहां पर आपको स्किल्ड लेबर आसानी से मिल जाएंगे किसी भी तरीके की फैक्ट्री के लिए, या फिर वहां पर आपको जो भी चीज चाहिए एक फैक्ट्री सेटअप करने के लिए, जो भी चीज करने के लिए वहां पर आपको आसानी से मिल जाएगा। तो वो एक तरीके से ऐसा इलाका बन जाता है, और वो जो पूरा रीजन बन गया है उसको हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं एग्लोमरेशन इकोनॉमीज। एग्लोमरेशन इकोनॉमीज ये होता है। और चेन्नई क्या बन चुका है, वो एक तरीके का एग्लोमरेशन इकोनॉमी बन चुका है। अब इसके बाद आते हैं अगले टॉपिक के ऊपर। अगला क्या टॉपिक है, अगला टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्री, यानी जो इंडस्ट्री है उसको क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि कौन-कौन से हम क्लासिफिकेशन करते हैं और किस आधार पर करते हैं। अब देखिए सबसे पहला है वो है basis of source of raw material, यानी कि रॉ मटेरियल हम कहां से लेते हैं, इस आधार पर हम जब डिवीजन करते हैं इंडस्ट्रीज का तो इसको हम दो कैटेगरीज में बांटते हैं। पहला आ गया एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज और दूसरा है मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री। यानी कि एग्रो बेस्ड में हम क्या करते हैं, हम एग्रीकल्चर से अपना रॉ मटेरियल लेते हैं, जैसे कि हमारा क्या हो गया, जो रबर का प्लांट हो गया, या फिर जो sugar, coffee, tea, edible oil, ये सभी जो प्लांट होते हैं, या फिर कॉटन, जूट, ये सभी, तो ये सभी हमारे क्या हो गए, ये हमारे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री हो गए। ये क्या करते हैं, ये हमें ये मटेरियल लेते हैं कहां से, एग्रीकल्चर से, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को बेस बनाकर अपना फैक्ट्री चलाते हैं। इसके बाद मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री में कौन-कौन से आ जाते हैं, जो कि मिनरल्स को लेकर अपना जो प्रोडक्शन है वो करते हैं, और ये रॉ मटेरियल इनको मिलता है मिनरल से। एग्जाम्पल में iron, steel, cement, machine tools, petrochemical, ये सभी हमारे आ जाते हैं मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री में। एग्रो बेस्ड में एग्रीकल्चर से हमारा रॉ मटेरियल मिलेगा, मिनरल बेस्ड में से मिनरल से रॉ मटेरियल हमें मिलेगा। इसके बाद आगे बढ़े तो आगे हमारा कि देखिए वो मेन उनका रोल क्या है, वो किसको टारगेट करते हैं। अब देखिए यहां पर कुछ फैक्ट्रीज होते हैं, कुछ इंडस्ट्रीज होते हैं जो कि जाकर फैक्ट्रीज को बेचना चाहते हैं। यानी कि हमने क्या किया, हमने बनाया एक कोई प्रोडक्ट, हम किसी कंज्यूमर को नहीं बेचेंगे, यानी कि कंज्यूमर को उसकी जरूरत नहीं है, कोई फैक्ट्री वाले को जरूरत है। तो ऐसा एग्जाम्पल क्या हो सकता है, ऐसा एग्जाम्पल हो सकता है आयरन, स्टील, कॉपर, ये सभी क्या हैं। अब कॉपर आपको मग अगर दिया जाता है, कोई आयरन कॉपर फैक्ट्री वाला आपको दस सौ किलो, पाँच सौ किलो, हजार किलो आयरन देता है या फिर कॉपर देता है, तो क्या आपको उसकी जरूरत है? नहीं है, आपके लिए वो बेकार है।
लेकिन कोई कार कंपनी वाला है, उसको क्या करना है, कार बनाना है, किस चीज का यूज करके, आयरन का यूज करके। आयरन जनरली यूज नहीं होता है, एल्यूमिनियम होता है, लेकिन मैं एग्जांपल कह रहा हूं, आयरन का यूज करके बनाना है तो क्या करेगा वो, वो आपसे खरीदेगा नहीं, बल्कि वो जाएगा ऐसे आयरन फैक्ट्री वाले के पास या फिर स्टील फैक्ट्री वाले के पास, जिसको यूज करके, जिसके पास से उसको उसकी चीजें मिल सकती हैं। तो ये जो बेसिक और की industries होते हैं, ये अपना प्रोडक्ट जाकर किसी फैक्ट्री को बेचते हैं, वो किसी आम आदमी को नहीं बेचते हैं, फैक्ट्री वाले को बेचते हैं। ये हो गए हमारे बेसिक और की industries. अब देखिए इसके बाद कंज्यूमर industries होते हैं, जो कि अपना फाइनल प्रोडक्ट किसको बेचेंगे, फाइनल प्रोडक्ट आपको बेचेंगे, मुझको बेचेंगे, यानी कि आम कंज्यूमर को बेचेंगे, आम आदमी को बेचेंगे। तो ये इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाता है जो टूथपेस्ट का फैक्ट्री हो गया, शुगर का फैक्ट्री हो गया, साबुन का फैक्ट्री हो गया, इस तरीके के जो फैक्ट्री होते हैं ये आ जाते हैं कंज्यूमर industries में। अब देखिए ये भी आप समझ गए हो कि बेसिक और की इंडस्ट्री क्या होता है और कंज्यूमर इंडस्ट्री क्या होता है। इसके बाद आगे देखिए तो आगे है हमारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट के आधार पर, यानी हमने कितना पैसा लगाया है। अगर देखिए हमने कम पैसा लगाया है तो वो छोटा स्केल का इंडस्ट्री होगा, हमने बहुत पैसा लगाया है, 100 करोड़ 1000 करोड़ पैसा लगाया है, तो क्या वो छोटा होगा? नहीं, वो बहुत बड़ा इंडस्ट्री होगा। तो देखिए पैसे के इन्वेस्टमेंट के आधार पर हम जो बनाते हैं, हमारा क्लासिफिकेशन होता है वो होता है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और लार्ज स्केल इंडस्ट्री। अब देखिए जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो अगर बहुत कम है, मान लीजिए कि 1 करोड़ तक है। अब 1 करोड़, देखिए ये जो नियम है यहां पर 1 करोड़ लिखा गया है, वो लगातार सरकार चेंज करते रहती है। कई बार अभी शायद 5 करोड़ है या फिर कुछ है, तो वो आप चेक कर लीजिएगा, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं कि कितना सरकार का अभी लिमिट है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बैठाने के लिए, तो उसको आप चेक कर लीजिएगा। तो अगर 1 करोड़ से कम इन्वेस्टमेंट है तो हमारा स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, और 1 करोड़ से ज्यादा इन्वेस्टमेंट है तो लार्ज स्केल इंडस्ट्री। अब देखिए यहां पर जनरली होता है कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो होता है उसमें हम कुछ लोगों को जॉब देते हैं, यानी कि 4 लोग, 5 लोग, 10 लोग, 20 लोग, इतनी संख्या में। लेकिन लार्ज स्केल इंडस्ट्री में आप देखिएगा कि 1000, 5000, 10,000, 20,000, 100, 200, इतनी संख्या में, लार्ज संख्या में लोगों को जॉब दिया जाता है, यानी कि उतने लोगों को हम काम पर रखते हैं। अब इसके बाद आता है नेक्स्ट हमारा क्लासिफिकेशन, और वो है हमारा ओनरशिप के आधार पर, यानी जो हमारा इंडस्ट्री है उसका मालिक कौन है। ओनरशिप के आधार पर जो हमारा इंडस्ट्री है उसको 4 पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं। पहला तो पब्लिक सेक्टर, दूसरा प्राइवेट सेक्टर, तीसरा जॉइंट सेक्टर और चौथा कॉर्पोरेटिव सेक्टर। अब देखिए यहां पर पब्लिक सेक्टर में क्या होता है, वैसे फैक्ट्रीज या फिर वैसे industries जिसकी मालिक सरकार है या फिर सरकार का कोई कोई भी डिपार्टमेंट है, जैसे कि भेल, सेल, तो ये सभी कंपनीज क्या है, ये सभी कंपनीज सरकारी कंपनीज है, इनकी मालिक सरकार है, तो पब्लिक सेक्टर जनरली आपका सरकारी कंपनी हो गया। इसके बाद प्राइवेट सेक्टर होता है कि वैसी फैक्ट्रीज जिनका कि कोई एक आदमी मालिक है, जैसे रिलायंस, डाबर, ये सभी का ऐसी ऐसी कंपनीज है जिसका कोई कोई व्यक्ति या फिर ग्रुप ऑफ व्यक्ति मालिक हैं, तो ये हमारा आ गए प्राइवेट सेक्टर में। इसके बाद ज्वाइंट सेक्टर होता है कि जहां पर सरकार का भी कुछ हिस्सेदारी है और कुछ हिस्सेदारी आम आदमियों का भी है या फिर कोई भी इंडिविजुअल का है, तो इसमें हमारा आ गया ज्वाइंट सेक्टर। अब देखिए जो ज्वाइंट सेक्टर है उसमें एग्जांपल है ऑयल इंडिया, क्योंकि ऑयल इंडिया में कुछ परसेंट 20-30% हिस्सेदारी सरकार की है, कुछ परसेंट हिस्सेदारी आम आदमियों की भी है, तो इस तरीके से यह हमारा ज्वाइंट सेक्टर में आ जाता है। यहां पर पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के दोनों के लोग साथ मिलकर काम करते हैं। अब इसके बाद आता है कोऑपरेटिव सेक्टर। कोऑपरेटिव सेक्टर होता है कि देखिए यहां पर जो industries होती हैं इनको उनके द्वारा मालिक किया जाता है जो कि रॉ मटेरियल के सप्लायर हैं या फिर जो वर्कर हैं या फिर ये दोनों मिलकर काम करते हैं। यानी कि कोऑपरेटिव सेक्टर के industries कौन से हो गए, मान लीजिए कि कोई शुगर इंडस्ट्री है जो कि कोऑपरेटिव सेक्टर का है, तो उसका मालिक कौन होगा, उसका मालिक होगा कि जो कि उस फैक्ट्री में काम कर रहे हैं या फिर जो उस फैक्ट्री को रॉ मटेरियल किसान जो कि सप्लाई कर रहे हैं, ये दोनों मिलकर चलाएंगे उस इंडस्ट्री को, उस फैक्ट्री को, उस कोऑपरेटिव सेक्टर की इंडस्ट्री को। तो ये हमारा ओनरशिप के आधार पर डिवीजन हो गया। अब इसके बाद रॉ मटेरियल के आधार पर कि रॉ मटेरियल जो हम जो यूज कर रहे हैं वो लाइट है या फिर बहुत ही हेवी है, इस आधार पर भी हम डिवीजन करते हैं। तो इस आधार पर डिवीजन होता है हमारा हेवी industries और लाइट industries. अब इनके बीच में क्या डिवीजन है, इनके बीच में डिवीजन है कि पहला तो हमारा जो इंडस्ट्री होगा हेवी इंडस्ट्री, इसमें जो हमारा रॉ मटेरियल होगा वो बहुत ही हेवी होगा और प्लस में जो हम आउटपुट निकालेंगे वो भी बहुत हेवी होगा। जैसे कि हमारा आयरन का इंडस्ट्री, स्टील का इंडस्ट्री, ये सभी क्या है, या फिर जो सीमेंट का इंडस्ट्री हो गया, ये सभी हमारे हेवी industries में आ जाते हैं। अब लाइट इंडस्ट्री में कौन-कौन से आ जाते हैं, तो लाइट इंडस्ट्री में आ जाते हैं हमारे जैसे कि इलेक्ट्रिकल industries, क्योंकि हमने क्या किया, हमने बहुत ही हल्के हल्के चीज रॉ मटेरियल के रूप में लगाए और बहुत ही हल्के हल्के हमें आउटपुट मिल गया, तो ये हमारा हो गया लाइट इंडस्ट्री। तो ये आपका हो गया हेवी इंडस्ट्री और लाइट इंडस्ट्री। इसके अलावा इसमें आप जो हमारा कॉटन प्रोडक्शन है उसको भी ले सकते हैं, यानी कपड़े का जो व्यापार है, कपड़े का जो इंडस्ट्री है वो हमारा लाइट में आ जाएगा इस तरीके से। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री को हम देख लेते हैं। अब यहां पर देखिए एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में हम यहां पर ऐसा नहीं है कि बात करने वाले हैं सिर्फ एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री की, हम यहां पर जो अलग-अलग इंडस्ट्री है इसके अंदर इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री उन सभी को अब हम देखने वाले हैं। अब देखिए यहां पर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में कौन-कौन सी इंडस्ट्री आते हैं, cotton, jute, silk, woollen textile, sugar, edible oil, ये सभी ऐसी industries हैं जो कि हमारे एग्रो बेस्ड में आ जाती हैं। इन सभी के बारे में थोड़ा-थोड़ा हम जान लेते हैं। अब देखिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करते हैं।
अब देखिए जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो हमारे देश के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये हमारे देश में चार परसेंट का जीडीपी कंट्रीब्यूशन करता है। अब देखिए इंडिया में ये सिर्फ एक ऐसा इंडस्ट्री है जो कि कंप्लीट है। कंप्लीट कहने का मतलब ये है कि ये कंप्लीटली सेल्फ रिलायंट है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे देश में इसका रॉ मटेरियल भी बनता है, इसको प्रोसेसिंग भी किया जाता है और इसका जो फाइनल प्रोडक्ट है वो भी हमारे देश में बनता है। यानी कि जो हाईएस्ट वैल्यू एडेड प्रोडक्ट हो गया वो हमारे ही देश में बनता है। जैसे कि ये कपड़ा है, ये क्या है, एक तरीके से टेक्सटाइल इंडस्ट्री का प्रोडक्ट है। इसका जो हमारा कॉटन का प्रोडक्शन हुआ वो भी इंडिया में हुआ, उसको प्रोसेसिंग में जितने स्टेप्स आए सभी स्टेप्स इंडिया में ही किए गए। उसके बाद जो फाइनल प्रोडक्ट बना वो भी इंडिया में बना और इसको यूज भी हम इंडिया ही में कर रहे हैं। विदेश में बेच सकते हैं लेकिन हम क्या कर रहे हैं, पूरा प्रोडक्शन हमारा इंडिया में है, हर एक स्टेप प्रोडक्शन का। तो ये एक तरीके से हमारे देश का सेल्फ रिलायंट प्रोडक्ट हम कह सकते हैं, जिसमें कि वैल्यू चेन में हर एक चीज हमारा इंडिया में है। अब देखिए यहां पर ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि हमारे देश में ये second largest employment generating sector है एग्रीकल्चर के बाद, और इसमें 35 मिलियन लोग इन्वॉल्व हैं, यानी कि करीब साढ़े तीन करोड़ लोग हमारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इन्वॉल्व हैं। तो समझ सकते हैं कि कितने ज्यादा लोगों को ये जॉब देता है। अब टेक्सटाइल इंडस्ट्री में हम बात करते हैं सबसे पहले कॉटन टेक्सटाइल की। अब देखिए कॉटन का प्रोडक्शन तो इंडिया में हजारों सालों से हो रहा है और शुरू में इसका काम हैंड स्पिनिंग या फिर हैंडलूम के साथ किया जाता था, लेकिन एटीन सेंचुरी के बाद इंडिया में पावर लूम्स को इंट्रोड्यूस किया गया अंग्रेजों के द्वारा, और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो हमारा ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थे वो एक तरीके से यानी जो हैंड स्पिनिंग या फिर हैंडलूम है इसको काफी सेटबैक मिला, यानी इसको काफी उसकी वजह से झटका मिला। इंडिया में पहला जो टेक्सटाइल मिल सेटअप किया गया था वो मुंबई में अठारह सौ चौवन में सेटअप किया गया था। अब इसके बाद शुरुआत में जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री था वो एक तरीके से मेनली आपका महाराष्ट्र और गुजरात रीजन में कंसंट्रेटेड था। क्यों था उस चीज को देख लेते हैं। उसका रीजन ये था कि इस रीजन में आसानी से रॉ कॉटन भी मिल जाता था, मार्केट भी इसी रीजन में था, ट्रांसपोर्ट भी आसानी से हो जाता था क्योंकि यहां पर पोर्ट थे इस वजह से भी, और इसके साथ ही यहां पर लेबर भी, लेबर भी आसानी से मिल जाता था, और यहां का जो क्लाइमेट था वो भी कॉटन के लिए काफी अच्छा था। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो इसके बाद यहां कह रहा है कि देखिए आज भी अगर हम देखें तो आज भी हमारा जो स्पिनिंग है वो आज भी महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु के रीजन में कंसंट्रेटेड है, लेकिन जो वीविंग का काम है वो आज काफी ज्यादा डिसेंट्रलाइज्ड हो चुका है, जो कि दुनिया, जो इंडिया के अलग-अलग रीजन है वहां पर हो रहा है। और इस डिसेंट्रलाइजेशन का हमें फायदा क्या मिलता है? इस डिसेंट्रलाइजेशन का हमें फायदा ये मिलता है कि जो इंडिया में अलग-अलग रीजन है, वहां के अलग-अलग स्टाइल्स हैं, वहां के लोग जो हैं अलग-अलग रीजन के, वो अपने हिसाब से प्रोडक्शन कर सकते हैं, अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। जैसे कॉटन का वीविंग कर सकते हैं, सिल्क का वीविंग कर सकते हैं, एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं, जरी कर सकते हैं, सभी चीजें वो अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इस वजह से डिसेंट्रलाइजेशन हुआ भी है और उसका हमें फायदा भी मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पर इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो प्रोडक्शन है स्पिनिंग के मामला में वो वर्ल्ड क्लास है, यानी कि वर्ल्ड क्लास क्वालिटी का हम प्रोडक्शन करते हैं। लेकिन जब वीविंग की बात करें तो वीविंग में हमारा जो फैब्रिक है वो हम लो क्वालिटी का प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि जो हाई क्वालिटी यार्न हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो हमारे देश में यूज नहीं हो पाता है। और इसके साथ ही जो हम हाई क्वालिटी यार्न है उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं जापान। इसके बाद आगे भी देखें तो दुनिया के जो और भी दूसरे देश हैं जैसे कि हमारा USA, UK, Russia, France, East European countries, Nepal, Singapore, Sri Lanka, African countries, इन सभी देशों में हम कॉटन प्रोडक्ट्स को बेचते हैं या फिर पहुंचाते हैं। अब देखिए इंडिया में सेकेंड लार्जेस्ट कैपेसिटी है स्पिंडल्स का। स्पिंडल्स जो कि स्पिनिंग करने के लिए यूज किया जाता है उसका वर्ल्ड में चाइना के बाद, यानी सबसे बड़ा किसका है, चाइना का है। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे इंडिया जो है, इंडिया का कॉटन यार्न के ट्रेड में बहुत बड़ा हिस्सेदारी है। कितना? वन फोर्थ प्रोडक्शन का हिस्सेदारी है वर्ल्ड ट्रेड में। तो इस वजह से आप समझ सकते हैं कि कितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है या फिर कितना ज्यादा वर्ल्ड में हम इसका जगह रखते हैं। लेकिन जब हम फाइनल गुड की बात करते हैं, फाइनल गारमेंट की बात करते हैं, यानी फाइनल प्रोडक्ट की बात करते हैं, उसमें हमारे देश का हिस्सेदारी मात्र चार परसेंट है। यानी कि हम देख रहे हैं कि यहां पर यार्न के मामले में, कॉटन यार्न के मामले में वन फोर्थ है, लेकिन जो फाइनल फैब्रिक बना यानी जो फाइनल कपड़ा बना उसमें कितना है, हमारा मात्र चार परसेंट है। अब यहां पर यह तस्वीर जो है इसमें आपको पूरा कॉटन प्रोडक्शन का स्टेप दिखाया गया। सबसे पहले फाइबर प्रोडक्शन होता है, रॉ फाइबर आता है, स्पिनिंग किया जाता है तो यार्न मिलता है, इसके बाद वीविंग या फिर निटिंग किया जाता है तो फैब्रिक मिलता है, फैब्रिक को फिर हम डाई करते हैं, फिनिश करते हैं या फिर गारमेंट गारमेंट मैन्युफैक्चर करते हैं, ये दोनों एक साथ होता है तो हमें अंतिम प्रोडक्ट जो कि है गारमेंट वो हमें मिलता है। तो इस तरीके से पूरा कॉटन प्रोडक्शन का स्टेप हो गया। अब इसके बाद आगे हम देखें तो प्रॉब्लम्स जो कि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में है। सबसे पहला तो ये इंडिया में हमें ये तो प्रॉब्लम सबसे ज्यादा देखने को मिलता है वो है irregular supply of electricity. Electricity हमें हमारे इंडिया के आप किसी भी कोने में जाइए आपको रेगुलर इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलेगी, कुछ ना कुछ घंटे कट होती ही है। लेकिन जहां पर जिसको ऐसा काम करना है, इंडस्ट्री बैठाना है, उसके लिए ये चीज बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाती है। अब इसके बाद इंडिया में जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, मशीनरी यूज हो रही है, वो काफ़ी पुरानी है और काफ़ी आउटडेटेड मशीन्स पर हम काम कर रहे हैं। जितनी फैक्ट्रीज हैं या फिर जो हैंडलूम है, पावर लूम है, ये सभी काफ़ी पुरानी हैं। इसके बाद जो निटिंग, वीविंग या फिर प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं उनमें क्वालिटी काफ़ी कम है, यानी वो अच्छी क्वालिटी के नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि जो अच्छी क्वालिटी के यार्न हम बना रहे हैं उसको हम यहाँ पर यूज नहीं करने पा रहे हैं, बल्कि हम यहाँ पर जो लो क्वालिटी के फैब यार्न्स होते हैं और भी चीज़ें होती हैं उनको हम सिर्फ यहाँ पर प्रोसेस करते हैं। अब इसकी वजह से इसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि जो हमारे स्पिनर्स हैं वो कॉटन यार्न को बेच भेज देते हैं बाहर अच्छी क्वालिटी वाले, और वहां से फैब्रिक या फिर गारमेंट को इंपोर्ट करते हैं।
अब यहाँ पर एक और प्रॉब्लम है हमारे देश में, वो है लो आउटपुट ऑफ लेबर, यानी कि एक लेबर के ऊपर हमें जितना आउटपुट मिलना चाहिए वो हमारे देश में हमें नहीं मिलता है। अब इसके साथ ही कॉटन को यह भी प्रॉब्लम है कि यहाँ पर जो सिंथेटिक फाइबर है, सिंथेटिक फाइबर इंडस्ट्री, उससे भी काफी ज्यादा कंपटीशन मिल रहा है, वो उसको काफी ज्यादा कंपीट कर रहा है, एक तरीके से रिप्लेस भी कर सकता है। अब इसके बाद आगे बढ़े तो जूट टेक्सटाइल की बात करते हैं, जूट इंडस्ट्री की बात करते हैं। तो इंडिया की बात करें तो इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है रॉ जूट का और जूट गुड्स का। और इसके बाद देखिए तो ज़्यादातर जो जूट मिल्स हैं इंडिया में वो मेनली आपके वेस्ट बंगाल में लोकेटेड हैं, और वहाँ में वेस्ट बंगाल में भी मेनली जो हुगली रिवर है उसके बैंक्स पर यानी उसके किनारे पर इस्टेब्लिश्ड हैं। अब इसके बाद जो पहला जूट मिल इंडिया में सेटअप हुआ था वो कोलकाता में रिशरा के पास अठारह सौ उनसठ में यानी 1859 में इस सेटअप हुआ था। इसके बाद आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर हमें समझना है कि आखिर इसी रीजन में इतने सारे इंडस्ट्रीज यानी कि जो हमारा जूट इंडस्ट्री है इसी रीजन में क्यों इस्टेब्लिश्ड है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार एग्जामिनेशन में ये चीज पूछा गया, आपसे पूछा भी जा सकता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहला ये है कि देखिए यहां पर इस रीजन में आपका जूट प्रोड्यूसिंग एरियाज है, यानी कि देखिए इंडस्ट्रीज मैंने अभी तुरंत बात किया था कि कहां पर सेटअप होता है, जहां पर हमें रॉ मटेरियल आसानी से मिलता है। तो इस रीजन में जूट का प्रोडक्शन होता है तो रॉ मटेरियल यहां पर मिल रहा है, तो पहला हमारा कंडीशन बना कि हम यहीं पर फैक्ट्री सेटअप करेंगे। दूसरा, यहां पर वाटर ट्रांसपोर्ट भी काफी अच्छी तरीके से और काफी सस्ता अवेलेबल है, यह दूसरा कंडीशन है कि ट्रांसपोर्टेशन भी हमें मिल गया। इसके साथ ही यहां पर रेलवे का भी नेटवर्क काफी अच्छा है, रोडवे भी है, वाटरवेज भी है, सभी तरीके के ट्रांसपोर्टेशन सुविधा है, तो हम आसानी से चीजों को यहां से वहां ले जा सकते हैं। इसके साथ ही यहां पर पानी की भी कोई कमी नहीं है, बहुत ज्यादा पानी है जो कि रॉ जूट को प्रोसेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो ये हमारी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। इसके बाद यहां पर चीप लेबर भी मिल जाता है हमें वेस्ट बंगाल से या फिर अगल बगल की स्टेट बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश से, जो कि यहां पर इस इंडस्ट्री में काम कर सके, तो इस वजह से ये भी हमारा लेबर वाला भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इसके बाद देखिए आसपास में कोलकाता भी है। अब कोलकाता हमने देखा कि अर्बन सेंटर की भी जरूरत होती है, तो कोलकाता हमारा अर्बन सेंटर के रूप में काम करेगा, जो कि हमें बैंकिंग, इंश्योरेंस, पोर्ट फैसिलिटी और एक्सपोर्ट में मदद करेगा, यानी सभी तरीके के जो हमें अर्बन काम है वो हमें प्रोवाइड कर देगा। तो हमें जितनी भी कंडीशन चाहिए किसी भी जगह पर फैक्ट्री सेटअप करने के लिए वो हमें मिल रहा है, तो हम क्यों नहीं सेटअप करेंगे। इसी वजह से वहां पर ये सभी फैक्ट्री सेटअप है। अब देखते हैं कि जूट इंडस्ट्री के सामने क्या-क्या चैलेंजेस हैं। अब देखिए जूट इंडस्ट्री को जनरली आपको कंपटीशन मिल रहा है इंटरनेशनल जो मार्केट है, जहां पर कि सिंथेटिक सब्स्टिट्यूट को यूज किया जा रहा है जूट की जगह पर, जैसे प्लास्टिक, प्लास्टिक की बोरियां यूज की जाती हैं और भी डिफरेंट तरीके के प्रोडक्ट से कंपटीशन मिल रहा है। इसके साथ ही दूसरे देश भी हैं जहां पर कि जूट का प्रोडक्शन हो रहा है, वो भी इसको चैलेंज कर रहे हैं। Bangladesh, Brazil, Philippines, Egypt, Thailand, यहां पर भी जूट का प्रोडक्शन हो रहा है।
अब इसके बाद आगे देखें कि जूट जो हमारा प्रोडक्शन है उसके लिए अपॉर्चुनिटीज क्या है जूट इंडस्ट्री के लिए। अब देखिए सरकार है उसने जूट इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए, मजबूत करने के लिए कई सारे पॉलिसीज बनाए। उनमें से एक है नेशनल जूट पॉलिसी, जिसको कि 2005 में बनाया गया और इसका मेन मोटिव था कि जो जूट इंडस्ट्री है उसका प्रोडक्टिविटी बढ़ाया जाए, हम क्वालिटी बढ़ाएं, गुड प्राइसेस तय करें ताकि जो जूट फार्मर्स हैं उनको फायदा मिल सके और इसके साथ ही जो प्रोडक्शन है वो उसको भी बढ़ाया जा सके पर हेक्टेयर के हिसाब से। अब देखिए इसके साथ ही सरकार ने नया पॉलिसी ये भी बनाया है कि जो सरकार है वो जूट पैकिंग, पैकेजिंग का इस्तेमाल करेगी या फिर उसको बढ़ावा देगी, तो उससे भी इसको काफी ज्यादा फायदा मिल सकता है अगर सही तरीके से प्रोडक्शन बढ़ाया जाए तो। इसके साथ ही पूरी दुनिया में अभी एक मुहिम चल रही है बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट यूज करने के या फिर एनवायरमेंटल फ्रेंडली प्रोडक्ट यूज करने की वजह के लिए। तो इस वजह से जो जूट प्रोडक्ट हैं वो क्योंकि बायोडिग्रेडेबल हैं और नेचुरल प्रोडक्ट हैं, तो इनके लिए एक चांस है कि सही तरीके से ये अगर खुद को प्रमोट करें तो वहां पर ये खुद को पहुंचा सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं शुगर इंडस्ट्री के बारे में। अब शुगर इंडस्ट्री जो है उसकी बात करें तो इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का और फर्स्ट लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है गुड़ और खंडसारी का, जो कि आप गांव से अगर बिलोंग करते होंगे तो गुड़ आपने खाया होगा, शहर से भी करते होंगे तो वैसे भी आपको पता होगा। अब देखिए इंडिया में 2010-11 में टोटल छह सौ बासठ शुगर मिल्स थे इंडिया में, और ये मेनली आपका उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, बहुत सारे राज्यों में फैले हुए हैं। और इसके साथ ही इसमें से जो टोटल में से 60% मिल्स थे ये हमारे उत्तर प्रदेश और बिहार में सेटअप थे। अब इसके बाद देखिए आगे बढ़ें तो यहाँ पर एक इस, इस इंडस्ट्री के सामने या तो प्रॉब्लम हम कह सकते हैं या फिर इसमें हम चेंज कह सकते हैं। चेंज ये आ रहा है कि जो मिल्स हैं वो अब यूपी बिहार रीजन को छोड़कर अब कहां शिफ्ट हो रहे हैं, हमारे जो सदर्न और वेस्टर्न स्टेट है मेनली महाराष्ट्र, यहां पर सेटअप हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं इस चीज को समझते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप समझिएगा। उसका रीजन ये है कि यहां पर जो केन प्रोड्यूस होता है शुगर केन, उसमें हाई सुक्रोज कंटेंट होता है, यानी कि ज्यादा सुक्रोज होगा तो ज्यादा हमें चीनी मिलेगा, तो ज्यादा हमारे लिए फायदेमंद है। अब यहां पर जो क्लाइमेट है वो कूलर क्लाइमेट है, जिसके वजह से ज्यादा समय तक हम शुगर को यानी कि शुगर केन को क्रश कर सकते हैं, यानी शुगर केन क्रश होता है, उसमें से जो जूस है वो निकाला जाता है, फिर उसको प्रोसेस करके शुगर बनाया जाता है, तो ये हमारा फायदेमंद हो गया। इसके साथ ही यहाँ पर जो कोऑपरेटिव्स हैं या फिर जो और भी तरीके के वेज सरकार द्वारा इंप्लीमेंट किए गए हैं वो ज्यादा सक्सेसफुल हैं इन स्टेट, स्टेट्स में, यूपी या फिर बिहार, बिहार के कंपैरिजन में, तो इस वजह से यहां पर ये मूव कर रहे हैं।
अब आता है इसके बाद मिनरल बेस्ड industries की बात करते हैं, इनको देख लेते हैं। तो मिनरल बेस्ड industries में बात करें तो यहां पर हमने इस चीज को देखा था कि जो industries मिनरल्स को यूज करते हैं और या फिर जो मेटल्स को यूज करते हैं रॉ मटेरियल के रूप में, तो वो हमारे मिनरल बेस्ड industry होते हैं। इसमें हम बात करें तो सबसे पहला है हमारा आयरन और स्टील industry. अब देखिए आयरन और स्टील industry एक तरीके से बेसिक industry है किसी भी देश के लिए, क्योंकि आप कुछ भी करते हैं आपको आयरन और स्टील की जरूरत होती है। आपको घर बनाना है आयरन स्टील चाहिए, आपको बिल्डिंग बनाना है आयरन स्टील चाहिए, आपको कुछ भी और भी काम करने हैं तो वहां पर आपको ये चीजें जरूरत ही होती है। तो ये एक तरीके से बेसिक industry है। अब देखिए इंडिया जो है, इंडिया का पूरे वर्ल्ड में फोर्थ रैंक है अनरिफाइंड स्टील प्रोड्यूसर्स में, और लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है स्पंज आयरन में। स्पंज आयरन में लार्जेस्ट और अनरिफाइंड स्टील प्रोडक्शन में फर्स्ट, सॉरी फोर्थ। इसके बाद देखिए चाइना जो है पूरे वर्ल्ड में ग्रेटेस्ट प्रोड्यूसर है स्टील और इसके साथ साथ लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है स्टील का। अब देखिए इस चैप्टर में जहां पर भी आपको डाउट होगा, आपको पूछेगा कि पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है, तो चाइना आराम से लिख के आइएगा, बहुत ही कम चांस है कि आपका गलत होगा। अगर कंफ्यूजन होगा तो, अगर आपको याद है तो याद कर लीजिए। अब इसके बाद देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि छोटा नागपुर जो रीजन है, प्लेटू रीजन, यहां पर भी यहां पर मैक्सिमम कंसंट्रेशन है आयरन और स्टील industry का। ऐसा क्यों है? तो ऐसा क्यों है इस चीज को देखते हैं कि छोटा नागपुर रीजन में industry सबसे ज्यादा क्यों है। तो यहां पर भी वही वाली बात आती है कि यहां पर जो सारे रिक्वायरमेंट्स हैं एक industry के लिए वो फुलफिल होते हैं, इस वजह से यहां पर industry सेटअप है। अब क्या है कि यहां पर हमें लो कॉस्ट में आयरन ओर मिल जाता है, क्योंकि यहां पर आयरन ओर के माइंस हैं तो हमें आसानी से तुरंत मिल भी जाता है, बगल में माइंस हैं और हमें सस्ता भी मिल जाता है। इसके साथ ही यहाँ पर हाई ग्रेड रॉ मटेरियल मिलता है, इसके साथ ही यहाँ पर चीप लेबर भी हमें मिल जाता है। यहाँ पर होम मार्केट में काफी पोटेंशियल है ग्रोथ का। अब ये तो यहाँ पर होम मार्केट कहने का मतलब ये है कि इस रीजन में सेटअप करेंगे तो हम इंडिया में बेचेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, आसानी से सभी जगह हम पहुंचा सकते हैं, यहाँ पर डिमांड है, सभी चीजें हैं। अब इसके साथ ही यहाँ पर इस रीजन में काफी अच्छा ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है, जिसकी वजह से पूरे इंडिया में इसका डिस्ट्रीब्यूशन भी हो सकता है। और यहाँ पर हमें आसानी से पावर भी मिल जाता है, क्योंकि इस रीजन में बहुत सारे थर्मल और हाइडल पावर अवेलेबल हैं। तो इस तरीके से यहां पर हमारा एक सुटेबल कंडीशन बनता है कि हम यहां पर फैक्ट्री बैठाएं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि हमारे देश के जो फैक्ट्रीज हैं, आयरन और स्टील प्लांट है, ये फुल पोटेंशियल पर काम नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं काम कर रहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि इसमें कमियां क्या हैं। तो इसमें देखें तो यहां पर काफी हाई कॉस्ट है और लिमिटेड अवेलेबिलिटी है कोकिंग कोल का। अब देखिए यहां पर कोकिंग कोल हमारे लिए क्यों जरूरी है, क्योंकि हमका जो स्टील का प्रोडक्शन होता है उसमें हमें कोकिंग कोल की जरूरत होती है। तो यहां पर कोकिंग कोल का काफी हाई कॉस्ट है और अमाउंट भी काफी कम है, लिमिटेड अवेलेबिलिटी है, यानी कि बहुत कम हमें मिलता है। अब इसके साथ ही यहां पर लेबर के हिसाब से हमारा प्रोडक्टिविटी कम है, यानी कि एक लेबर के ऊपर कितना प्रोडक्शन हो रहा है इसकी बात यहां पर की जा रही है। मान लीजिए कि चाइना में एक लेबर के ऊपर 10 टन प्रोडक्शन होता है, तो इंडिया में उस हिसाब से कम हो रहा है, एक लेबर 7 टन, 5 टन, 2 टन ऐसा कर रहा है। तो इस चीज की यहां पर बात हो रही है। इसके साथ ही पावर सप्लाई इरेगुलर है, सही तरीके से हमें पावर सप्लाई नहीं मिलता है, फिर से वही पावर कट वाली बात हो गई। इसके बाद हमारा पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो रही है कि हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी कमज़ोर है, रोड्स जहां सही होने चाहिए नहीं है, जहां पर ट्रेन्स की व्यवस्था होनी चाहिए नहीं है, और भी तरीके की जो चीज़ें ज़रूरत है वो हमारे पास सही तरीके से अवेलेबल नहीं है। तो ये एक तरीके से हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक है। लेकिन देखिए पिछले कुछ सालों में इस इंडस्ट्री में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा आया है, जिसकी वजह से इस इंडस्ट्री को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिला है। और इसके साथ ही बहुत सारे जो प्राइवेट प्लेयर हैं उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, तो उसकी वजह से इस इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंडस्ट्री की ओर, जो कि है एल्युमिनियम स्मेल्टिंग। अब देखिए एल्युमिनियम स्मेल्टिंग जो है वो हमारे देश के लिए second most important metallurgical industry है, यानी कि जो कि मिनरल्स को यूज करता है। अब देखिए रॉ मटेरियल जो यूज किया जाता है इसमें उसको बॉक्साइट कहा जाता है, यानी कि जो हमारा एल्युमिनियम का ओर होता है उसको बॉक्साइट कहा जाता है। और ये बहुत ही bulky dark reddish coloured rock होता है, इसको आप आसानी से देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल चीज है। और एल्युमिनियम के फीचर्स की बात करें तो एल्युमिनियम जो है वो लाइट, रेजिस्टेंस टू कोरोजन, यानी कोरोजन उसमें नहीं होता है, बहुत ही अच्छा कंडक्टर होता है हीट का, मेलेबल होता है और स्ट्रांग होता है जब इसको दूसरे मेटल्स के साथ मिलाया जाता है। तो ये एक तरीके से एल्युमिनियम का फीचर्स है जो कि जिसकी वजह से एल्युमिनियम को काफी ज्यादा यूज किया जाता है। अब यूजेस ऑफ एल्युमिनियम देख लेते हैं कि एल्युमिनियम को क्यों यूज किया जाता है, कहाँ यूज किया जाता है। तो इसको एयरक्राफ्ट बनाने में यूज किया जाता है, या फिर जो बर्तन होते हैं उसको बनाने में यूज किया जाता है, मटेरियल को पैक करने में यूज किया जाता है, वायर्स बनाने में यूज किया जाता है। और इसको काफी ज्यादा एक तरीके से पॉपुलैरिटी मिली है as a substitute of steel, copper, zinc और लीड बहुत सारे जगहों पर, यानी कि एक तरीके से काफी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। स्टील के बाद ये सेकेंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम इंडस्ट्रीज की बात करें एल्युमिनियम इंडस्ट्री की, तो वो मेनली लोकेटेड है आपके उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में। इसके बाद आ जाता है केमिकल इंडस्ट्रीज। अब देखिए जो केमिकल इंडस्ट्री है इंडिया में वो काफी ज्यादा ग्रो कर रही है, काफी ज्यादा डाइवर्सिफाई कर रही है, यानी कि बहुत ही ज्यादा ग्रोथ वाला ग्रोथ वाला ये डिपार्टमेंट है हमारा इंडस्ट्री है। अब जो केमिकल इंडस्ट्री है वो पूरे जीडीपी में हमारा तीन परसेंट का कंट्रीब्यूशन करती है और इसमें छोटे या फिर बड़े स्केल के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट दोनों आते हैं, यानी कहीं पर छोटा प्रोडक्शन यूनिट है, कहीं पर बड़ा प्रोडक्शन यूनिट है। अब देखिए यहां पर हमारे इंडिया में ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरीके के केमिकल्स को बनाया जाता है। ऑर्गेनिक केमिकल्स में आ जाते हैं आपके पेट्रोकेमिकल, जिसको कि एक तरीके से यूज किया जाता है सिंथेटिक फाइबर बनाने में, सिंथेटिक रबर बनाने में, प्लास्टिक्स में, डाई स्टफ में, ड्रग और फार्मास्यूटिकल्स में यूज किया जाता है, यानी पेट्रोकेमिकल की बात यहां पर हो रही है। अब इसके बाद इनऑर्गेनिक केमिकल्स जो होते हैं जिसमें आ जाते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, जिसको कि fertiliser, synthetic fibre, plastic adhesive, paint, dye stuff, इन सभी चीजों में यूज किया जाता है। और इसके साथ ही nitric acid, alkalis, soda ash, ये सभी आ जाते हैं।
सोडा ऐश को यूज किया जाता है ग्लास, सोप और डिटर्जेंट, पेपर, इन सभी चीजों को बनाने में। इसके साथ साथ कॉस्टिक सोडा भी आ जाता है हमारा इनऑर्गेनिक केमिकल्स में। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारा यहां पर है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री। अब फर्टिलाइजर इंडस्ट्री जो है ये आपका मेनली इसका फोकस है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स के ऊपर, जिसमें कि मेनली यूरिया का प्रोडक्शन होता है। अब इसके अलावा जो फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर है या फिर अमोनियम फॉस्फेट है और जो कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर है जिसमें कि जो नाइट्रोजन, फॉस्फेट और पोटास है ये सभी हैं, इनका भी काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, यानी कि इनका भी प्रोडक्शन काफी ज्यादा होता है। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया जो है थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स का पूरे वर्ल्ड में। और जो मेन स्टेट है जहां पर इसके इंडस्ट्रीज हैं वो हैं गुजरात, तमिलनाडु, यूपी, पंजाब, केरल। और इसके अलावा जो दूसरे स्टेट्स हैं जहां प्रोडक्शन होता है वो है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, असम, वेस्ट बंगाल, गोवा, दिल्ली, मध्य प्रदेश और कर्नाटक। इसके बाद आगे बढ़े तो आगे हमारा आ जाता है next cement industry. Cement industry, cement के बारे में तो आपको पता ही होगा कि सीमेंट क्या होता है, कहाँ यूज होता है, किस तरीके से यूज होता है। सीमेंट को यूज किया जाता है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में, जैसे कि बिल्डिंग बना, घर बनाने में, factory, bridge, road, airport, dam, सभी चीजें बनाने में। तो यहाँ पर देखिए ये जो इंडस्ट्री है इसको बल्कि और हेवी रॉ मटेरियल चाहिए होता है, जिसमें कि हमारा लाइम स्टोन, सिलिका, एल्यूमिना और जिप्सम आता है। और इसके साथ ही जब एटीज नाइंटीज में जो सीमेंट था उसके प्राइस को डीकंट्रोल कर दिया गया। पहले क्या होता था, पहले सरकार प्राइसेस कंट्रोल कर दी थी कि सरकार जितने दाम पर तय करेगी उतने ही दाम पर आपको सीमेंट बेचना है। लेकिन आगे चलकर सीमेंट के दाम में छूट दे दी गई कि आपको जितने प्राइसेस में बेचना है उतने प्राइसेस में बेचिए। तो उसकी वजह से जो ये हमारा डिपार्टमेंट है, यानी कि ये जो हमारा इंडस्ट्री है, ये काफी ज्यादा इसमें ग्रोथ हुआ है, काफी ज्यादा हमें ग्रोथ देखने को मिला है। इसके बाद आ जाता है हमारा नेक्स्ट जो कि है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को आप सिंपली समझते होंगे कि जिसमें कि हमारा truck, bus, car, motorcycle, scooter, three wheeler, multi utility vehicle, इस तरीके के जो गाड़ियां बनाने वाली जो इंडस्ट्री है वो हमारा हो गया ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। अब देखिए ये इंडस्ट्री जो है ये, ये हमें गाड़ियां प्रोवाइड करता है जो कि हम ट्रांसपोर्टेशन में यूज करते हैं, जिसमें कि आपका पैसेंजर को ट्रांसपोर्ट करना हो या फिर हमारा गुड्स या फिर सर्विस, सभी तरीके के ट्रांसपोर्टेशन में हम यूज करते हैं। और देखिए यहाँ पर इस इंडस्ट्री में पिछले 20-25 सालों में या फिर 15 सालों में काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिला है। आज आप बात करें तो आज दुनिया के बड़े-बड़े जो कंपनीज है वो इंडिया में है और इंडिया में प्रोडक्शन कर रहे हैं गाड़ियों का, और काफी ज्यादा सेल्स भी हो रहे हैं। अब इसके बाद जो यहाँ पर एफडीआई में छूट मिली है कि एफडीआई ला सकते हैं इस इंडस्ट्री में, तो उसके वजह से भी इस इंडस्ट्री में काफी ज्यादा ग्रोथ मिला है। और इसके साथ ही नए नए टेक्नोलॉजीज आए हैं और बहुत सारे लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट मिला है इस इंडस्ट्री में।
इसके बाद आगे बढ़े तो आगे हमारा आ जाता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स industries. IT industry आप जानते होंगे यानी कि सॉफ्टवेयर्स की बात हो रही है, इलेक्ट्रॉनिक्स यानी कि जो आपके इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं उनकी बात हो रही है। अब देखिए जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री होते हैं वो उसमें बहुत सारी चीजें आ जाते हैं, जैसे कि ट्रांजिशन से लेकर आपका आ जाता है टेलीविजन तक, टेलीफोन, सेल्यूलर पे, pager, telephone exchange, radar, computer, ये सभी चीजें आ जाते हैं जो कि आपके इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होते हैं, वो सभी आ जाते हैं। अब इसके साथ साथ जो बेंगलोर है उसको इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल कहा जाता है इंडिया का, और जो दूसरे इंपॉर्टेंट सेंटर हैं इंडिया इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के लिए वो है मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ और कोयम्बतूर। इसके अलावा जो आईटी इंडस्ट्री की बात करें तो आईटी इंडस्ट्री में आपका सॉफ्टवेयर आ जाता है जनरली। अब सॉफ्टवेयर में जो ये आईटी इंडस्ट्री है वो मेनली बेस्ड है आपके बेंगलोर, नोएडा, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद और पुणे। इसके अलावा बहुत सारे जो आपके शहर हैं वहां पर आपको आईटी इंडस्ट्री देखने को मिल जाएगा। अब आईटी इंडस्ट्री में बहुत बड़े स्तर पर, बहुत बड़े स्केल पर इंडिया में लोगों को जॉब्स प्रोवाइड किए गए हैं। और ये जो इंडस्ट्री है ये एक तरीके से काफी एक्सचेंज कमा कर देती है देश को, काफी एक्सचेंज ये फॉरेन एक्सचेंज लाकर देती है। तो इसकी वजह से ये हमारे लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है और इसमें जो बीपीओ सेक्टर है वो भी काफी ज्यादा ग्रोथ कर रहा है। अब देखिए इंडिया में टोटल कुल मिलाकर 18 सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स बनाए गए हैं, ऐसे रीजन बनाए गए हैं जहां पर कि जो ये सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट्स हैं उनको फायदा मिल सके, उनको ग्रोथ दे सके, उनको जो भी फैसिलिटी चाहिए वो सरकार दे सके। तो ये एक तरीके से हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहा है और ये इस इंडस्ट्री को ग्रोथ कराने में काफ़ी ज़्यादा इसने हेल्प किया है। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारा industrial pollution and environmental degradation. तो अभी तक तो हमने बहुत सारे इंडस्ट्रीज को देख लिया, उनके कमियों को देख लिया, उनके बारे में जान लिया। अब हम देखते हैं कि ये जो हमारे इंडस्ट्रीज हैं ये हमारे environment पर क्या इंपैक्ट डालते हैं, अच्छा डालते हैं, बुरा डालते हैं, कैसे इनको हम सुधार सकते हैं, सभी चीज़ें। अब देखिए जो इंडस्ट्रीज का ग्रोथ हो रहा है हमारे देश में, हमारे देश का इकोनॉमी बढ़ रहा है या फिर डेवलपमेंट हो रहा है, ये अच्छा चीज़ है। लेकिन इसकी वजह से कुछ खराब चीज़ें भी हुई हैं। इकोनॉमिक इंडिया का जो ग्रोथ है उसकी वजह से खराब चीज़ें भी हुई हैं जो कि हमारे लिए सीरियस प्रॉब्लम है। जैसे कि हमारा जो पॉल्यूशन है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुआ है। और पॉल्यूशन किसका? पॉल्यूशन लैंड का, पॉल्यूशन वाटर का, एयर का, नॉइज का, और इसके साथ साथ थर्मल पॉल्यूशन भी हुआ है, जिसकी वजह से environment पर भी काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा है। उसके साथ साथ हम जो आ, हम हैं यानी कि ह्यूमन लाइफ है, जो नॉर्मल लाइफ है, चाहे ह्यूमन का हो या फिर दूसरे जानवर हो, उनके लाइफ पर भी पड़ा है। अब देखिए यहाँ पर चार तरीके के पॉल्यूशन की बात की गई है, एयर, वाटर, लैंड, नॉइज और इसके साथ साथ एक और है पांचवा जो कि है थर्मल। थर्मल।
तो इसकी भी हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, यानी इन पॉल्यूशंस की बात करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर कई बार आपसे पूछेगा कि एयर पॉल्यूशन, जो पॉल्यूशन है या फिर जो क्वालिटी है, जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है, उसको कैसे रोका जा सकता है। तो उसमें जो चारों पॉल्यूशन है इसको आप मिलाकर लिख दीजिएगा तो आपका सॉल्यूशन हो जाएगा, लेकिन अगर आपसे अलग-अलग पूछता है तो आप उस तरीके से आंसर कर सकते हैं। अब देखिए एयर पॉल्यूशन क्या होता है। एयर पॉल्यूशन होता है कि जो हमारा एयर है उसमें अनडिजायरेबल गैसेस का जो मात्रा है वो जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको हम एयर पॉल्यूशन कहते हैं। अब अनडिजायरेबल गैसेस का क्या मतलब है, यानी वो गैसेस जो कि हमारे लिए फायदेमंद नहीं है, जैसे कि sulphur dioxide, carbon monoxide, carbon dioxide, ये सभी चीजें। तो इनका जब प्रोपोर्शन हमारे environment में बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा तो उसको हम क्या कहेंगे, एयर पॉल्यूशन कहेंगे। अब देखिए जो फैक्ट्रीज होती हैं, जो industries होती हैं, वो स्मोक निकालती हैं जब वो केमिकल प्रोसेस या फिर कुछ भी काम करती हैं, जैसे कि हमारा पेपर, पेपर की जो फैक्ट्रीज हो गई, या फिर जो ब्रिंक बनाने का काम हो गया, ब्रिक बनाने का, रिफाइनरीज हो गए, स्मेल्टिंग प्लांट हो गए, जो फोजल फ्यूल्स जलते हैं, जैसे कि हम जब जो कोयला के जरिए इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं तो उस समय बहुत ज़्यादा हम क्या करते हैं, गंदगी छोड़ते हैं एयर में अपना, तो वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से हमारे लिए फायदेमंद नहीं है, बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। और ये एक तरीके से ह्यूमन हेल्थ को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, एनिमल्स को, प्लांट्स को, बिल्डिंग्स को, सभी को प्रभावित करता है, पूरे एटमॉस्फेयर को ये प्रभावित करता है। तो इनको कम करने की ज़रूरत है। अब देखिए इसके बाद है वाटर पॉल्यूशन। कि वाटर पॉल्यूशन क्या होता है, ये होता है कि जब हम जो वाटर है, जैसे कि रिवर हो गया, पॉन्ड हो गया या फिर सी हो गया, जो भी वाटर है उसमें हम क्या करते हैं, इनऑर्गेनिक या फिर ऑर्गेनिक इंडस्ट्रियल वेस्ट को डाल देते हैं, एफ्लुएंट्स को डाल देते हैं, तब ये हमारा वाटर पॉल्यूशन होता है। अब वाटर पॉल्यूशन करने वाले जो मेन इंडस्ट्री है उसमें pulp, paper, textile, dyeing, chemical tanneries या फिर जो पेट्रोलियम रिफाइनरीज हैं, ये एक तरीके से ऐसे industries हैं जो कि बहुत ज़्यादा वाटर पॉल्यूशन करते हैं। इसके अलावा जो फ्लाई एश है, फॉस्फो फॉस्फोरस है, जिप्सम है, आयरन है, स्टील स्लैग्स हैं, ये एक तरीके से सॉलिड वेस्ट होते हैं जो कि ग्राउंड वाटर को या फिर जो रिवर्स हैं उनके वाटर को प्रभावित करते हैं। अब इसके बाद थर्मल पॉल्यूशन की बात करें तो थर्मल पॉल्यूशन क्या होता है? थर्मल पॉल्यूशन होता है कि जो हमारे industries हैं उन industries में प्रोसेसिंग जब होता है तो कई सारे industries में वाटर को गर्म किया जाता है, बहुत ज़्यादा हीट किया जाता है, तो उस वाटर को बिना ठंडा किए जब हम नदियों में छोड़ देते हैं या फिर पॉन्ड्स में छोड़ देते हैं, पानी में छोड़ देते हैं, तो वो हमारा होता है थर्मल पॉल्यूशन। तो थर्मल पॉल्यूशन तो आप कहिएगा कि यार पानी है तो पानी गर्म छोड़ दिया तो उससे क्या होता है? उससे यह होता है कि जो जीव जंतु रह रहे हैं पानी में, चाहे वो पौधे हों या फिर जो आपके मछलियां हैं वो हों, तो उनको एक तरीके से इंपैक्ट पड़ता है उनके लाइफ के ऊपर, यानी कि पूरे environment पर इंपैक्ट पड़ता है। वो जानवर मर जाएंगे, वो जानवर एक तरीके से सर्वाइव नहीं करने पाएंगे। तो इस वजह से थर्मल पॉल्यूशन को भी एक अलग तरीके का कैटेगरी माना गया है। इसके बाद है नॉइज पॉल्यूशन। नॉइज पॉल्यूशन क्या होता है ये तो आपको पता होगा कि आवाज वाला जो पॉल्यूशन है उसकी बात यहां पर हो रही है।
अब देखिए, जब भी यहाँ पर इंडिया में या फिर वर्ल्ड में कहीं पर भी कोई इंडस्ट्री चलती है या फिर कोई भी कंस्ट्रक्शन का काम चलता है तो वहां पर मशीन की वजह से, फैक्ट्री के इक्विपमेंट की वजह से, जनरेटर, सॉज या फिर और भी तरीके की चीजों की वजह से क्या होता है, बहुत ज्यादा आवाज जनरेट होता है, नॉइज जनरेट होता है। तो ये एक तरीके से क्या है, पॉल्यूशन है। अब देखिए पॉल्यूशन की ये एक तरीके से नॉइज पॉल्यूशन से क्या इंपैक्ट होगा, इसकी वजह से लोग जो हैं वो उनका हियरिंग इंपेयरमेंट हो जाएगा, इसके साथ ही हार्ट रेट बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा और इसके साथ ही दूसरे तरीके के फिजियोलॉजिकल इफेक्ट आ सकते हैं, यानी कि हेल्थ को यह प्रभावित करता है। अब हम आगे देखें तो आगे देखते हैं कि जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ वेज बताए गए हैं जिसके जरिए हम इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन फ्रेश वाटर का कम कर सकते हैं, यानी कि वाटर पॉल्यूशन को कम करने के क्या उपाय हैं। तो उसमें हम क्या करेंगे कि हम करेंगे कि जो जो वाटर है या फिर जो भी एक तरीके से हम वाटर यूज करते हैं उसको रिसाइकल करेंगे या फिर रीयूज करेंगे उसको प्रोसेस करके। यानी हमने वाटर को छोड़ा, गंदा वाटर, उसको हम प्रोसेस करके या तो नदियों में छोड़ेंगे या फिर उसको फिर से रीयूज करेंगे। और इसके साथ ही हम वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। वाटर हार्वेस्टिंग कैसे, हम एक तरीके से टंकी बना सकते हैं, रेन वाटर को कलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। इसके साथ ही हॉट वाटर को ट्रीट कर सकते हैं और एफ्लुएंट को ट्रीट कर सकते हैं उनको रिवर्स या फिर पॉन्ड में छोड़ने से पहले, यानी कि प्रोसेसिंग। सिंपली बात हो रही है कि हम वाटर को साफ करके तब हम छोड़ें नदियों में या फिर कहीं भी। अब इसके बाद यहां पर बात हो रहा है इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स को कैसे हम प्रोसेस कर सकते हैं। तो देखिए ये एनसीईआरटी में आपको बताया है कि तीन स्टेप्स के जरिए हम प्रोसेस कर सकते हैं। पहला प्राइमरी ट्रीटमेंट हो गया जिसमें कि मैकेनिकल स्टेप्स के जरिए, जिसमें कि ग्राइंडिंग आ जाएगा, स्क्रीनिंग आ जाएगा, सेडिमेंटेशन आ जाएगा, फ्लोकुलेशन आ जाएगा। ये एक तरीके से स्टेप्स हैं, ये एक तरीके हैं प्यूरिफिकेशन के तरीके हैं जो कि अपनाया जा सकता है। इसके बाद सेकेंडरी ट्रीटमेंट है जिसमें कि बायोलॉजिकल प्रोसेस कर सकते हैं, केमिकल डालकर या फिर और भी तरीके से हम वाटर को क्लीन कर सकते हैं, प्यूरिफाई कर सकते हैं। इसके बाद टर्शियरी ट्रीटमेंट में हम क्या कर सकते हैं, फिजिकल या फिर केमिकल प्रोसेस यूज करके हम वेस्ट वाटर को रिसाइकल कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं। अब इसके बाद देखते हैं एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के क्या स्टेप्स हो सकते हैं, मेजर हो सकते हैं। अब देखिए जो पार्टिकल मैटर है एयर में उसको रिड्यूस हम कर सकते हैं अगर हमारा जो फैक्ट्रीज के जो स्मोक टावर है उसमें हम स्मोक स्टैक्स लगा दें, जो कि जिसमें कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर हो, फैब्रिक फिल्टर हो, स्क्रबर हो, इनर्शियल सेपरेटर हो। तो ये एक तरीके से ऐसे डिवाइसेस हैं जो कि पॉल्यूशन को रोकते हैं या फिर कम करते हैं, यानी जो गंदगी एयर में जाने वाली है उसको अपने अंदर फिल्टर कर लेंगे, जमा कर लेंगे, ये ऐसा काम करते हैं। तो ऐसा हम यूज कर सकते हैं। इसके अलावा स्मोक को हम कर सकते हैं अगर हम फैक्ट्रीज में कोल की जगह पर ऑयल यूज करें या फिर गैस यूज करें, जैसे कि नेचुरल गैस का इस्तेमाल करें, तो हम पॉल्यूशन को कम कर सकते हैं, बहुत कम कर सकते हैं। इसके बाद देखिए इसके बाद नॉइस पॉल्यूशन को हम कैसे कम कर सकते हैं? नॉइस पॉल्यूशन को कम करने के लिए जो मशीनरी है, इक्विपमेंट है या फिर जनरेटर है, उनमें साइलेंसर हम लगा सकते हैं, या फिर जितने भी जो साउंड प्रूफ मटेरियल होते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग हैं वो एक तरीके से ईयरबड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी लोग वहां पर काम कर रहे हैं। इसके साथ ही नॉइज एब्जॉर्बिंग मटेरियल्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ईयर प्लग के अलावा या फिर ईयरफोन्स के अलावा। तो इस तरीके से नॉइज पॉल्यूशन को हम कम कर सकते हैं। अब देखिए, कई बार सिंपली आपसे पूछेगा कि जो हमारा ये है यानी कि एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है, उसको कंट्रोल कैसे करना है, तो उसमें आप क्या कीजिएगा, उसमें वाटर के लिए भी लिखिएगा, उसमें आप एयर के लिए भी लिखिएगा, उसमें आप नॉइज के लिए भी लिखिएगा, उसमें आप थर्मल के लिए भी लिखिएगा, तब आपका एक आंसर सही आंसर बनेगा। तो इस तरीके से आप इस टॉपिक को आंसर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर हमारा खत्म होता है। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।